Hello friends, most welcome. आज मैं आपको अपने वीडियो में बहुत ही खूबसूरत और Simple सा Blouse design बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें और आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो ये पिछला हिस्सा है, इसकी Cutting देख लेते हैं। ये मैंने लिया है इसको पंद्रह इंच, तेरह इंच इससे ब्लाउज़ बनेगा और दो हिस्सों में इसकी Cutting होगी तो एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ से लिया है मैंने साढ़े नौ यानी कि अड़तीस चेस्ट, और यहाँ पर जो शोल्डर है वो है साढ़े सात इंच, आर्म होल है सात इंच। अब इस गले की चौड़ाई मैंने ली है सवा चार इंच और नीचे से रखा मैंने इसको ढाई इंच में। यहाँ से देख लेते हैं साढ़े छः इंच, यहाँ पर मैंने लिया इसको साढ़े पाँच इंच। और अब इसको कुछ इस तरह का शेप हमें देना है। यहाँ पर मैंने इसको हल्की सी गोलाई दे दी है जो Simple लाइन थी। ये इस तरह से अटैच होगा। तो अब मैं ये अस्तर जो है येलो यूज़ कर रही हूँ दोनों ही हिस्सों के लिए, क्योंकि जो कपड़ा है वो हैवी है, उसमें अस्तर नज़र नहीं आ रहा है। आपके पास अगर लाइट कपड़ा है जिससे अस्तर झाँकता हो तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको नीचे से फोल्ड कर लेंगे।
तो ये ऊपर वाले दोनों हिस्से भी हमने जोड़ लिए हैं। अब ये मैंने पाइपिंग ली है एक इंच और ये पट्टी, और इसको आपको हल्के से खींचते हुए चलाना है, लगाना है। और जहाँ कॉर्नर आ जाए वहाँ पर आप इसको थोड़ा सा लूज छोड़ दें और फोल्ड करने से पहले बीच में कट ज़रूर लगा लें जहाँ कोना है। और इसी तरह से ऊपर जो हिस्से हमने जोड़े हैं वहाँ पर भी हमें पाइपिंग लगानी है। तो ये दोनों हिस्सों पर हमने पाइपिंग लगा ली है। तो ये साथ में लेस भी लग गई हमारी। अब हमें अटैच करना है इन दोनों हिस्सों को, लेकिन लंबाई ज़रूर नाप लें। साढ़े तेरह इंच होगा तो हमारा ब्लाउज़ तेरह इंच बनेगा। देखिए यहाँ पर हमें एक पट्टी लगानी है, तो आधा इंच की मैंने पट्टी तैयार की है। तो ये पट्टी हमने लगाई है क्योंकि हमें इसके ऊपर एक बो लगाना है। तो बो बनाने के लिए देखिए मैंने कपड़ा लिया है, ये पाँच इंच और यहाँ से साढ़े तीन इंच, और बीचों बीच इसको थोड़ी सी जगह से खुला रखें।
तो यहाँ से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। और दूसरा कपड़ा लिया हमने लंबाई में साढ़े सात इंच और यहाँ से चार इंच। यहाँ पर भी हमें सेंटर में थोड़ा सा छोड़ देना है। तो ये हमने इसको फोल्ड कर लिया है। देखिए इसका सेंटर देख लेते हैं हम। और साथ में ये जो पट्टी हमने बनाई है इसको अटैच करेंगे। और यहाँ पर हमें सेंटर में इसको अटैच करना है। और ये लगा लेंगे हम पीछे इसकी डाट। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा? ये डिज़ाइन अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.